हेलो दोस्तों, एस्ट्रो गाइड में आपका welcome. दोस्तों आज हम बात करेंगे कुंडली में खाना नंबर 11 में जब सूर्यदेव होते हैं तो उसका हमें क्या फल मिलता है। अगर आप चैनल के ऊपर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। खाना नंबर 11 में जब भी सूर्यदेव होंगे दोस्तों तो उसके लिए पूर्ण धर्मी मगर अपनी ही ऐश में पसंद इंसान। खाना नंबर 11 में जब भी सूर्यदेव होते हैं दोस्तों तो ऐसा इंसान जो होता है वो धर्म को मानने वाला भी होता है। धर्म को मानने के साथ साथ दोस्तों ऐसा इंसान खुद अपनी ऐश पसंद इंसान भी होता है दोस्तों। अब सूर्यदेव का यहाँ पे बैठना हमें क्या फल देगा, उसके क्या नेक फल होंगे और क्या उसके बुरे फल होंगे, उसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। पूरा धर्मी नेक चलते पूरा परिवार मुखिया आप हो, शराब खोरी गोश्त छोड़े तीन बेटा बाप हो। मंदा शनि बुध तीजे आया, आठ चंद्र खुद बैठा हो, उम्र लंबी चाहे हरदम होगा, हरामकारी का पुतला हो। पांचवें चंद्र दे उम्र जो 12, औलाद पैदा ना होती हो, खुराक शनि निसंतान होता, दान मुबारक मूली हो। तो दोस्तों इन पंक्तियों को अगर हम समझें तो इसमें बताया गया है कि खाना नंबर 11 में जब भी सूर्यदेव आएंगे तो ये शनि का घर है दोस्तों, गुरु का ये दरबार है। तो गुरु और शनि के इस युति के कारण खाना नंबर 11 में शनि की कलम से गुरु अपना फैसला देते हैं यहाँ पे। तो जब कोई भी ग्रह अपने दुश्मन के पक्के घर या दुश्मन की राशि में जाके बैठेगा तो कहीं ना कहीं ऐसे इंसान के जो फल होंगे उस ग्रह के संबंधित खराब देंगे। आप अपने कर्मों द्वारा उस ग्रह को अच्छा रख सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना होगा दोस्तों, यहाँ पे शनि को आपने मजबूत नहीं करना है। अगर आपने शनि को यहाँ पे मजबूत किया तो शनि और सूर्य का आपस में टकराव होगा, जिससे इंसान का शुक्र ग्रह जो होता है वो पीड़ित हो जाएगा दोस्तों। और कहीं ना कहीं सूर्य जब भी खराब होगा दोस्तों तो उसका असर जो होगा वो केतु यानी कि पुत्र संतान के ऊपर भी जाएगा। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे आपको सूर्य को अच्छा रखना है, शनि को मजबूत बिल्कुल नहीं करना है दोस्तों। अपनी जुबान जो बुध है उसके ऊपर आपने कंट्रोल रखना है। जुबान का चस्का मीन्स कि शनि की बुरी चीज़ें जैसे कि अंडा, मांस, मच्छी, ड्रिंक, इन चीज़ों को आपने बिल्कुल भी नहीं करना। अगर आप शनि की ये चीज़ें कंज्यूम करेंगे तो सूर्य के फल आपके सारे के सारे ख़राब हो जाएंगे दोस्तों।
अब अगर हम नेक सूर्य की बात करें तो ऐसा इंसान जो होगा वो धर्म को मानने वाला होगा, ऐश पसंद होगा और उसका जो परिवार होगा वो बड़ा सुखी होगा दोस्तों। और सूर्य का यहाँ पे बैठना अच्छे की निशानी ये होगी कि ऐसे इंसान को पुत्र संतान जो होगी वो बहुत जल्दी मिल जाएगी। लेकिन अगर यहीं पे सूर्य को आपने शनि की बुरी चीज़ों को कंज्यूम करके ख़राब कर दिया तो उसका असर जो होगा वो पुत्र संतान यानी कि केतु के ऊपर आएगा। मंदी हालत में आप क्या करें दोस्तों, मंदी हालत में ऐसा इंसान जो होगा 45 साल तक ऐसे इंसान को पुत्र संतान प्राप्त नहीं होती। उसको सपने में सांपों का तमाशा, जुबान का खोटापन, लड़ाई झगड़े, अपने परिवार में लिटिगेशंस में चले जाना, धोखाधड़ी, फरेब, इन चीज़ों में ऐसा इंसान पड़ा रहेगा। इन चीज़ों को अगर आप समझें तो ये चीज़ें कब होंगी? ये चीज़ें तब होंगी दोस्तों अगर आप शनि को ख़राब करेंगे। शनि है झूठ, मकारी, और शनि को देखने के लिए दोस्तों आपको राहु केतु को भी देखना पड़ेगा। तो सिंपल सा फंडा यहाँ पे ये बताया गया है कि सूर्य यहाँ पे अच्छा प्रभाव दे सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ आपने शनि की मंदी खुराक को बिल्कुल भी नहीं लेना। अगर शनि खराब हुए तो राहु केतु का प्रभाव जो होगा वो भी आपका खराब ही मिलेगा। तो उपाय के लिए आप अगर हम यहाँ पे कुछ करना चाहें तो उसके लिए हम क्या करें? तो उपाय के लिए दोस्तों यहाँ पे मूली, शलगम, गाजर, जो ये चीज़ें होती हैं दोस्तों, इन चीज़ों को आप रात को अपने सिरहाने पे रखें सोने के टाइम पे, और सुबह उठ के इसे धार्मिक स्थान पर दें। ऐसा आप साल में 6 महीने में एक बार करते रहें। अगर वर्षफल में ये युति बन रही हो तो उस साल आप ज़रूर करें, और शनि के मंदे कार्य बिल्कुल भी ना करें। तो दोस्तों सूर्य यहाँ पे अच्छे माने गए हैं, इनकम के रास्ते भी खोलते हैं, अच्छे लोगों से आपके लिंक भी बन जाते हैं, उठनी बैठनी आपकी अच्छी होती है। सिर्फ और सिर्फ कारण यही होंगे कि अगर आपको यहाँ पे सूर्य का प्रभाव नेगेटिव आ रहा होगा तो कहीं ना कहीं आपने नॉन वेज ड्रिंक, मांस, मच्छी, मदिरा के अंदर आप लिप्त हो चुके होंगे, जिससे सूर्य का असर जो होगा वो केतु के ऊपर भी पड़ेगा। और केतु जो है वो आपका झंडा है, आपका नाम, शान, शोहरत है और आपकी पुत्र संतान है। तो दोस्तों ये कुछ बातें थी सूर्य खाना नंबर 11 वालों के लिए। आप भी अपनी कुंडली में जरूर चेक करें कि आपको सूर्य के क्या यहाँ पे असर मिल रहे हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। चैनल के ऊपर बने रहें, हमारी नेक्स्ट वीडियो भी चैनल के ऊपर अपलोड होगी दोस्तों। धन्यवाद।